चलिए manager कमीशन, या मैं बड़ी सीधी सी बात थोड़ा सा मैं ना एक पॉइंट में कवर करना चाहता हूं, कमीशन टू manager. और सर अब यहां पे ना, हालांकि पहले भी manager कमीशन हमने देखा हुआ है, लेकिन यहां कुछ अलग होने वाला है। यहां पे अब दो manager होंगे, पहले हम सिंगल सिंगल वाला कर लेंगे फिर दूसरे वाला देखेंगे, नहीं तो थोड़ा सा फिर वो मुश्किल सा हो सकता है। हो सकता है आपका manager commission on a net profit before charge commission. Sir सबसे पहले मैं बात करूं ना manager कमीशन की, तो manager को कमीशन देते क्यों है? क्योंकि जनरली हमारा काम हो सके। कमीशन देने का एक ही मुद्दा मोटिव होता है कि हम क्या कर सकें, उससे काम ज्यादा से ज्यादा ले सकें और वो लापरवाही ना करे, वो काम के लिए डेडिकेटेड रहे कि आपको जब पता चले ना कि आपको इस काम को करने की वजह से आपको पैसे मिलेगा, एक लालच हो, तो आप ये नहीं सोचोगे कि आपके कितना टाइम जा रहा है, आप सोचोगे कि चलो और दस रुपए आ जाएंगे और दस रुपए आ जाएंगे, इस तरीके से आप पूरा काम करने की कोशिश करोगे। तो manager का कमीशन, अब manager को कमीशन हम दो तरीके से डिटरमाइन कर सकते हैं। बोलते हैं भैया जितना प्रॉफिट होगा उसके ऊपर दस परसेंट दे देंगे, या तो बोलेंगे जितना तेरा कमीशन माइनस करने के बाद होगा उसका दस परसेंट देंगे हम तुझे। तो ये एक तो होगा बिफोर चार्ज। सेम देखा जाए manager का कमीशन हो सकता है नेट प्रॉफिट आफ्टर चार्ज। दोनों को समझिएगा। अभी ना इसके अंदर ना वर्क manager आया नहीं है। दो तरीके के manager होते हैं जिसको कमीशन दिया जाता है। एक होता है सिंपल हमारा manager जिसे जनरल manager कहते हैं, एक होता है वर्क manager. जनरल manager को कमीशन दो चाहे वर्क manager को कमीशन दो, कमीशन का ट्रीटमेंट यही रहेगा। लेकिन जब दोनों को साथ में देने लग जाते हैं ना, दोनों को इकट्ठा ही, तब हमारा ट्रीटमेंट बदल जाएगा वहां। अब मैं एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेता हूं आपके लिए, एक मैं बना लेता हूं आपके लिए पी एंड एल, और यही पी एंड एल मैं दोनों के लिए इस्तेमाल करने वाला हूं।
पी एंड एल के अंदर मैंने लिखा है यहाँ पे सर जीपी, मान लेते हैं जीपी कितने का है, एक लाख दस हजार का। यहाँ पे मैंने लिखा सैलरी, सर सैलरी कितने का लिखा, तो फाइनली हमारे पास रिजल्ट आ गया नेट प्रॉफिट। कितना प्रॉफिट आ गया, नेट प्रॉफिट। और वो नेट प्रॉफिट कितने का आ गया, एक लाख। मैंने manager को प्रॉमिस कर दिया कि भैया आपको कमीशन देंगे बिफोर चार्ज सच कमीशन दस परसेंट। मैं आपको जो कमीशन दूँगा ना वो दस परसेंट देने वाला हूँ, और दस परसेंट जो मैं कमीशन देने वाला हूँ ना, जो भी प्रॉफिट आएगा उसमें से कमीशन वाली बात बाद में कर लेंगे, यानी बिना कमीशन के जो प्रॉफिट आएगा ना उसमें आपको दस परसेंट देंगे। अब बिना कमीशन वाला प्रॉफिट और विद कमीशन वाला प्रॉफिट कौन सा होता है? अगर पी एंड एल के डेबिट में आपने कमीशन दिखाया नहीं तो ये बिना कमीशन का प्रॉफिट है, यानी कमीशन बिना माइनस करे हुए प्रॉफिट है। अगर मैं यहाँ कमीशन दिखा दूँ और फिर जो प्रॉफिट निकालूँगा उसका मतलब क्या होगा सर, कमीशन माइनस करने के बाद जो प्रॉफिट है। तो इसने बोला भैया मैं सिर्फ दस परसेंट आपको दूँगा, तो इसका कमीशन पता है कैसे निकाला जाएगा, बहुत ही simple. Commission, commission is equal to एक लाख, आपने दस परसेंट प्रॉमिस किया तो दस बटे सौ यानी सर, और ये दस हजार रुपए जो कमीशन आया ये दस हजार रुपए कमीशन दो जगह चला जाएगा। एक तो चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में और एक चले जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, एक बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। अगर मैं प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट की बात करूँ तो सर प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में तो नेट प्रॉफिट आपने निकाल लिया, तो फिर कैसे दिखाओगे, फिर तो गड़बड़ हो जाएगा आपका। इसका मतलब जब manager कमीशन वाला क्वेश्चन होगा तो ये जो प्रॉफिट आप यहाँ निकाल के बैठे हो ना, इस प्रॉफिट को निकालना मत, इसको कहीं रफली निकाल के रख लो मन में, डायरेक्ट यहाँ नहीं लिख देना नेट प्रॉफिट, कहीं रफली निकाल के रख लो। इसके बाद सर हम सबसे पहले manager कमीशन जो निकाला है ना हमने वो लिखेंगे, manager कमीशन दस हजार। अब फाइनली हम टोटल करेंगे दोबारा, दोबारा टोटल करेंगे, क्या आया एक लाख, एक लाख, और ये आ गया, कहानी ये है। तो देखो क्या मैंने कमीशन निकालने के बाद पी एंड एल के डेबिट में दिखाया नहीं दिखाया, दिखा दिया। दूसरा कहां चले जाएगा, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। ये सर हमारा है प्रॉफिट एंड लॉस। ये कहानी किसके लिए है, बिफोर के लिए। लेकिन आफ्टर के केस में क्या होगा, आफ्टर के केस में क्या होगा, मान लेते हैं दस परसेंट है सर, यहाँ पे ना मैं एक और आपके लिए पी एंड एल बना लेता हूँ, यहाँ पे मैं आपके लिए एक और पी एंड एल, ये एक छोटा सा पी एंड एल बना लेते हैं।
मैंने लिखा बाय साइड में बाय जीपी 120 और टू साइड में लिखा मैंने सैलरी दस हजार। बोला गया manager तेरे को हम ना दस परसेंट कमीशन देंगे और नेट प्रॉफिट पे देंगे। तो सर भाई मैंने बोला, manager ने बोला सर नेट प्रॉफिट जो आ रहा है ना वो तो आ रहा है एक लाख दस हजार, दो आप एक दस पे। बोला नहीं नहीं नहीं, तेरे को हम कमीशन देंगे लेकिन पहले तू अपना कमीशन तो माइनस कर, फिर जो प्रॉफिट आएगा उस पे देंगे। तो इसका मतलब यहाँ कंफ्यूजन है। बोला भैया जब मेरे को मेरा कमीशन पता ही चल जाएगा तो मैं फिर प्रॉफिट वो वाला क्यों निकालूँगा। यानी सर ये जो हमारा एम्प्लॉयर है वो कहना चाहता है कि यहाँ पे तेरा पहले कमीशन लिख, उसके बाद जो प्रॉफिट आएगा उसके ऊपर तुझे कमीशन देंगे। यानी सर अगर मैंने यहाँ कमीशन लिख दिया तो फिर कमीशन कैलकुलेट क्यों करूँगा। इसका मतलब सर जो ये वाला प्रॉफिट आया है ना अभी इसमें से कमीशन माइनस नहीं हुआ। तो सर कितना कमीशन माइनस नहीं हुआ? दस परसेंट। यानी सर इसके अंदर दस परसेंट कमीशन जुड़ा हुआ है, हाँ के ना। यानी कोई भी वैल्यू एक है, मैंने बोला इसके अंदर दस परसेंट एक्स्ट्रा जुड़ा हुआ है तो एक सौ दस परसेंट के बराबर हो जाएगा। या तो सिंपल सी वैल्यू है सर, आप इसको एक्स मान लीजिए ना, फिर एक्स मान के करेंगे पूरा, वो बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। तो यानी सर मैंने आपको कमीशन की बात करा तो बोला अच्छा इसका पता है कैसे निकालेंगे, बोलेंगे ठीक है मैं अभी प्रूव करता हूं। मैं मैंने बोला कि जब भी ऐसा केस आ जाए ना तो आप इस कमीशन को यहाँ पे मत लिखिए, इसको निकाल के कहीं बाहर रख लीजिए। मैं यहाँ रख लेता हूँ, मेरे पास यहाँ जगह था मैंने यहाँ रख लिया। अब कमीशन दस परसेंट है ना, तो सर एक सौ दस से डिवाइड करिए और दस से मल्टीप्लाई करिए, दैट इज आपका आएगा। अब मैं लिखता हूं यहाँ पे, अब प्रॉफिट निकल के क्या आया, एक लाख आया निकल के। अब इस एक लाख पे दस परसेंट निकालो कितना बनता है, दस हजार। अब मालिक क्या कह रहा था, मैं उस प्रॉफिट पे कमीशन दूँगा जिसमें से तेरा कमीशन पहले से, तो ये वो वाला प्रॉफिट है जिसमें से इसका कमीशन पहले से, और जो कितना बन रहा है और जो इसने लिया भी कितना, तो दोनों की बात है, समझ रहे हो बात आप। तो ऐसे सिचुएशन में जब परसेंटेज निकालना होगा ना तो क्या करेंगे, कमीशन कैसे निकलेगा सर, कमीशन निकलेगा हमारा नेट प्रॉफिट इनटू में रेट डिवाइडेड बाय रेट और प्लस हंड्रेड, सॉरी बिल्कुल। यहाँ का कमीशन कैसे निकलेगा sir, commission is equal to net profit into में रेट बाय हंड्रेड।
और यहाँ पे कमीशन कैसे निकल रहा है? Net profit into rate by फिर से रेट प्लस हंड्रेड, यानी अगर दो परसेंट है तो एक सौ दो कर देना, तीन परसेंट है तो चार परसेंट है तो उसके हिसाब से निकालेंगे। समझ में आ रही बात? इसके बाद सर ये कमीशन चलो हमने निकाल लिया, ये कमीशन कितने जगह जाएगा? सर ये कमीशन जाएगा दो जगह, एक चला जाएगा पी एंड एल में, मैं थोड़ा यहाँ पे जगह कंजेस्टेड है इसलिए लिख रहा हूँ, एक चला जाएगा पी एंड एल में और एक चला जाएगा बैलेंस शीट में। पी एंड एल के कहाँ चला जाएगा और बैलेंस शीट के? अब बड़ी सिंपल सी बात है, कमीशन कोई भी हो सकता है, या तो आफ्टर चार्ज वाला हो सकता है या फिर बिफोर चार्ज वाला हो सकता है। अगर आफ्टर चार्ज वाला हुआ तो आपको रेट को नीचे प्लस करना पड़ेगा, अगर बिफोर चार्ज वाला हुआ तो रेट का कोई मतलब नहीं बनता। समझ में आया? यानी बिफोर चार्ज का कमीशन होगा दो जगह एंट्री होगा, चाहे आफ्टर चार्ज का कमीशन है वो भी दो जगह एंट्री होगा, लेकिन बिफोर चार्ज वाले में सिंपल नेट प्रॉफिट को उठाएँगे, उसके ऊपर परसेंटेज अप्लाई करेंगे। बिफोर और आफ्टर चार्ज वाले के अंदर नेट प्रॉफिट उठा के सीधा परसेंटेज अप्लाई नहीं करना, रेट डिवाइडेड बाय आपको हंड्रेड में वो रेट प्लस करना पड़ेगा। ठीक है, ये एडजस्टमेंट नंबर कौन सा बनता है? चौबीस।